हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप? देखिए, मैंने चटपटा चीज़ी बॉन्ग्स बनाया था, जो कि बच्चों को बहुत पसंद आता है। और ये शाम को नाश्ते में या सुबह नाश्ते में बनाइए, बहुत अच्छा लगता है। देखिए, चीज़ी कितना चीज़ है इसमें। तो मैं इसकी रेसिपी आपको बताती हूँ कि इसको मैंने कैसे बनाया है। मैंने एक कटोरी मैंने चीज़ लिया, मैं मैं जो चीज़ लीजिएगा आप, इससे ही अच्छा लगता है। और आधी कटोरी कॉर्न लीजिएगा। मेरे पास एक कटोरी थी कॉर्न, तो मैंने इस, इसमें आधी आधी रख ली, आधी मैंने चीज़ में डाल दिया है। और एक प्याज छोटी महीन महीन काट लीजिएगा। और मिर्च आप जितना खाते हो, हरी मिर्च और हरा धनिया, ये तो आपके ऊपर है कि आप ये सब डालना चाहें ना डालना चाहें, ये आपकी मर्ज़ी है। और नमक स्वाद के अनुसार, और एक छोटा चम्मच जीरा, काली मिर्च पिसी छोटा चम्मच, और लाल मिर्च आप खाते हो तो ठीक है, और एक चम्मच चाट मसाला, इससे टेस्ट आता है। और इसमें मैंने दो ब्रेड लिया हुआ है, मेरे पास ब्राउन ब्रेड थी, मैंने ब्राउन लिया हुआ है। अगर आपके पास वाइट ब्रेड हो तो आप वाइट भी ले सकते हैं, कोई भी ब्रेड इसमें यूज हो सकती है। आप इसको हाथ से महीन महीन मसंग के डाल दीजिए और इसको भी इसमें मसंग मसंग के इसका बॉन्ग्स बनाना है। देखिए कितने सिंपल सामान से सबके घर में रहता है, कॉर्न चीज़ ब्रेड तो सभी के पास रहती हो रहता है। ब्रेड कम हो गई थी तो मैंने एक ब्रेड इसमें और ले लिया है। इसको भी अच्छे से मसंग के, हाथ से मसंग के तोड़ के मिक्स मिक्स कर दूंगी इसी में। फिर पुराना चैनल मेरा डिलीट हो गया था, ये मैंने नया चैनल बनाया है। अगर आपको अच्छा लगे तो आप सब्सक्राइब करना और लाइक कमेंट भी करना। पता नहीं, मुझे नहीं पता पुराना चैनल मेरा बहुत मेहनत लगी थी, कैसे डिलीट हो गया मुझे बाद में पता लगा। देखिए मैं इसको मिक्स करने के बाद इसके बॉन्ग्स बना लेती हूँ। आप छोटे-छोटे बनाइएगा, बॉन्ग्स अच्छे लगते हैं छोटे-छोटे, बड़े मन हो तो बड़े बना लीजिए, छोटे-छोटे बनाएंगे तो काफ़ी बन जाएंगे। ऐसे देखिए, ऐसे बॉन्ग्स बना लीजिए, जैसे लड्डू बन, बनाते हैं लड्डू, वैसे ही बॉन्ग्स बना लीजिए आप सबका। ये आसानी से बन जाते हैं, इसमें घी या कोई चीज़ और लगाने की ज़रूरत नहीं, आसानी से बॉन्ग्स बन जाते हैं। देखिए रेडी हो गए सारे बॉन्ग्स, मैंने ऐसे ही बना के रख लिए हैं।
अब मैं एक कटोरी लेती हूँ और उसमें एक बड़ा चम्मच, आपके पास छोटा चम्मच तो दो ले लीजिए, नहीं बड़ा चम्मच हो तो एक चम्मच मैदा और एक चम्मच कॉर्नफ्लोर का पाउडर। और इसको थोड़े थोड़े पानी डाल के इसका घोंग बनाना है। पहले थोड़ा सा दो चम्मच पानी डालिए, फिर उसको मिक्स करिए, फिर उसके बाद और पानी डाल के इसका घोंग बना लेना है। इसका पतला घोंग बनाना है। ये देखिए इतना पतला मैंने इसका घोंग रेडी कर लिया है। अब मैं मिक्सी का एक जार लेती हूँ और जो मार्केट में कॉर्न नहीं आता, जो नमकीन में पड़ता है, जो छानते हैं घी में, जो छान के कॉर्न बनता है, खाते हैं नमकीन में, वो मैंने कॉर्न लिया। ये सा, ये सभी जनरल स्टोर में आसानी से आपको मिल जाएगा। तो मैं इसको पीस लेती हूँ। इसको ये इतना महीन करती हूँ कि ये सूजी जैसे सूजी नहीं होता वैसे इसका बनाइए, कॉर्न का बॉन्ग्स बनाइए, ऊपर कोट करके बहुत अच्छा इसका बॉन्ग्स बनता है। ये सॉफ्ट भी नहीं होता, इसको आप काफ़ी देर तक छान के रख दीजिए तो ये सॉफ्ट नहीं पड़ता है। सूजी का सॉफ्ट हो जाता है, ये सॉफ्ट नहीं होता है। मैंने घोंग में बॉन्ग्स को डिप किया, उसके बाद फिर मैं इस पे इसका कोट कर दूँगी, कॉर्न का कोट कर दूँगी इस चारों तरफ इसके। इसी तरह मैं सारे बॉन्ग्स को डिप करके और कॉर्न पाउडर में कोट कर दूँगी। ये देखिए रेडी है। देखिए चारों तरफ कितने अच्छे से, कितना अच्छा लग रहा है, अभी कितना अच्छा टेस्टिंग लग रहा है जैसे लड्डू हो। ये देखिए मैंने इसी तरह सारे बॉन्ग्स को ऐसे ही बना के रख लिया है। अब इसको ज़्यादा देर मत रखिए, आप बना के तुरंत आप इसको छानिए, ये तुरंत अच्छा लगता है। ऐसा नहीं कि आप इसको थोड़ी देर फ्रिज में रखिए ये अच्छे से कोट हो जाए, ऐसा नहीं है। आप इसको तुरंत गैस पे कढ़ाई चढ़ाइए, इसमें ऑयल डालिए, रिफाइंड ऑयल में छानिए, सरसों के तेल में नहीं। और ये जब इसको छानिए ना तो इसकी फ्लेम, गैस की फ्लेम हाई पे हो, उसके बाद थोड़ी देर बाद इसको मीडियम पे करिए।
और इसको अंगटते पंगटते जाना है ताकि चारों तरफ़ भी अच्छे से छन जाए। इसके पहले चैनल में मैंने बहुत अच्छे अच्छे रेसिपी डाले थे, इसमें मेरे काफ़ी सब्सक्राइबर हो गए थे, मेरा वॉइस टाइम भी काफ़ी हो गया था। अब फ्रेंड आपको अच्छा लगे तो आप भी मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना, शेयर करना और कमेंट भी करना, ताकि मैं आगे बढ़ सकूँ पहले की तरह। देखिए रेडी हो गया, देखिए सुनहरा इसको हो जाने पे निकाल लेते हैं सारे बॉल्स को ऐसे ही। जिसने जितने बॉक्स मैंने बनाए थे सबको मैं ऐसे ही डीप फ्राई कर लेती हूँ, छान लेती हूँ ऑयल में। और सारे बॉक्स मैंने छान के निकाल लिए हैं। अब इसको आप केचप से खाइए, चटनी से खाइए या चाय से, जैसे भी आपको पसंद हो आप वैसे खाइए। देखिए चीज़ी बॉल्स रेडी है। देखिए कितना इसमें चीज़ है।